हाई फ्रेंट वेलकम अगें सिविल साइट नॉलेच आज का टॉपिक है मेजर मेंट कैसे करते हैं फिट से मीटर में कैसे चेंज करते हैं मैं आपको पूरा बताने जा रहा हूं अगर आप सिखना चाहते हैं तो फ्रेंट वीडियो को लाश तक बनी आपको याद करने की कितना होता है चीवनल इंच इसका इया सेंपल है। यह सब्बल है इसका फैका यह सेंपल है तिक है आभ उसे तरह मीटर भी बात कर लों घंड़ हैました तो अब यहां से multiply करके आप लिख सकते हैं कि 100 cm बराबर आपको कितना हो जागा वन मीटर ठीक है तो अब यहां से लिख सकते हैं आप 1000 देखें जब यह 100 हो रहा है तो एक संटीमेर टेन एमम वन थाउजन एमम बराबर आपको एक मीटर यह आपको याद रखना है फ्रेंड य 50 children me cry दिखें उन्तों मीटामर कितना अमें मोटमांट झाल मीटर में तो आप जाना New और झाल एक संटीमीटर में कितना 10 म्मीक्ता होता यह जाखा है और यहां मेंत्स नहीं एक इंच मेंत्क जानीर मैच एक dazzle 304.8 mm इसको लिख सकते हैं 3045 mm यानि 305 mm एक फीट में कितना 305 mm ठीक है अब आपको करना है कि एक फीट में कितना मीटर तो आप जानते हैं कि 1000 mm में 1,000 mm एक मीटर होता है इसको 1,000 mm आप यहां तर डिवाइड कर सकते है आपका 1,000 से यह आपका हो जागा 0305 आपको 13305 मीटर, आपको यह हो गया, एक फीट में आपको कितना आगया यह आपको यात हो गया है है चलिए इधर से बढ़ते हैं । आपको समझ गए एक फीट में कितना है ہ latter 305-tリ जीरो पाइफ दो कितना था यह समाज गाते इसको भी calculation करके चलिए अब एक मीटर में जानते हैं कितना हो रहा है आपका 1000 mm ठीक है तो इंच में convert करना है तो कैसे जानेंगे आपको कितना इंच होगा आपका तो एक मीटर में 1000 divided by 25.4 कर देंगे आपको आजागा इंच में कैसे कि 25.4 mm में एक इंच में बताया हूँ यहां स आप इसको डाइवार्ट चेंज करती है तो आपको जागा 39.37 इंच आपको यह भी याद कर सकते हैं आपसे कोई पूर्स होता है एक मीटर में आपको 39.37 इंच होता है यहां से एक आपको conversion में गया देखते हुए चलिए ठीक आप क्या करना है आपको फीट जानना है एक 3.37 डिवाइड़ वह आपको कितना हो जागा आपको 12 कर दिखे रहा तो यह आज आगा 3.281 यह एक मीटर में आपका हो गया 3.281 फीट यह आपको निकल गया फीट आप देखे दोनों रिलेशन आगया फीट से और मीटर में एक मीटर में आपको पॉइंट त्री पॉइंट करें त्री टो आपको यहां से आगया यह थिस स्क्राइश धिए कि बाया अब करना है आपको क्या करना एरिया अभा से हैं अ सब्सक्राइब सकते हैं और मीटर इनटिव करेंगे तो एसफों में मीटर हो जागा ठीक नहीं यह सिम्पल है कि चलिए इस हमाल नहीं है ल較 स्क एरिया L is equal to आपका 1 meter है और B is equal to भी 1 meter है ठीक है एरिया कैसे निकालेगा L into B होता है L into B यानि आप लिख से 1 into 1 लिख सकते हैं इस equal to 1 meter square आएगा अब इसको feet में करना है तो क्या करेज़ेगा तो 1 meter में कितना होता है कितरा feet होता है 3.28 feet होता है अभी मैं पाता है 1 into 3.281 feet तो आपको यह calculation कीजिए तक 10.765 feet square आया आप देखिए आपको एक मिल गया 1 meter square बराबर होता है 10.765 feet square यह आपको यहाँ से याद कर सकती है समझ गए अब चलिए आपको अगर मालीजी किसी का चेंज करना है कि आपका यह area है कैसे चेंज करेंगे तो मालीजी यह 3 meter है यह 5 meter है समझ गए तो अब इसका area निकालेंगे तक यहाँगा 3 into 5 यानि कि 15 meter square इसको feet में change करना है कैसे करेंगे आपको आप जानते है सकते हैं एक मीटर सक्वाइब में 10.765 होता है यानि multiply करना है यानि चीज को कर सकते हैं 15 into 10 into 7 6 multiply किजिएगा तो आपका आ जाएगा 161.4 feet square अब आपको यह भी निकल गया 15 meter square बराबर यह मीटर से आप क्या क्लिए feet में change हो गया अब चलिए आपको दिखाते हैं feet के तरफ बढ़ते है feet में मालने जी यह आपका क्या होगा यह भी समझ लिजी मैं तो इदम आपको समझानों कि आपका भी भूल नहीं सकते सब्सक्राइब इसका एरिया के लिए 1 into 1 is equal to 1 feet square अगर मालने चीज को मीटर में change करना तो मीटर में कैसे लिख सकते हैं एक मीटर में हो एक feet में इतना होता है मीटर तो 0.305 यानि कि आपका मीटर इसक्वाइर में लागा तो यह आपका कल्कुलिसम कीचिएगा तो 0.093 सब्सक्राइब अब आपको यह भी एरिया में 1 feet square बढ़ाओ इतना अब और एक जांपल देख लिए आपको मैं एक जांपल बढ़ा दो यह देखिए 4 feet 3 inch है और यह आपका 5 feet 4 inch है समझ रहे हैं अब इसका एरिया निकाली गया तो क्या हो जागा 4 देखिए अब इसको feet को क्या करना है इंच को क्या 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 ना feet में बदलना है तो यह देखिए 3 divided by 12 इंटू आपको लिख सकते हैं 5 प्लस 4 divided by 12 लिख सकते हैं लिख सकते हैं जब आप calculation कीजिएगा तो calculation कीजिएगा तो 4.25 इंटू 5.33 अब इसको जब calculate कीजिएगा 22.6525 feet square अब आपको क्या करना है feet को meter में change करना है तो meter में change करना है तो 1 feet square is equal to 0.093 meter square तो आप इसको multiply कर दिए 22.65 इंटू 0.093 तो अब इसको calculation कीजिएगा तो आपको आ जाएगा 2.109 अब यहां तो आप यहां से जब calculation आप देखे हैं कि 1 meter square is equal to 10.765 feet square आप इससे divide कर सकते हैं दोनों आपको clear हो जाएगा चलिए मैं आपको बता दू volume कैसे निकालते हैं किसी भी चिज़का volume कैसे निकालते हैं ये भी मैं बता दू बलूम इसकोल टो होता है L into B into h length breath is equal to height इसमें क्या होता तीनों आपका आजाता है मालने जिए किसी भी चिज़का volume आयता निकालना है ये qb मालने जे qb है इस टाइब का है ठीक है आप ये 1 feet मालने जिए इसका ब्रेत हो गया और height मालने जे ब्रेत वेख वाको आपको होगा length is equal to one feet और इसका जो height है किहां तो थोड़ा इस टाइब में आएगा एस ते ये height is equal to माने जी h is equal to one feet जब इसका volume निकालेंगे तो v is equal to क्या हो जगा one feet into one feet into one feet equal to one feet क्यों आप इसको क्या करना आपको meter में change करना तो कैसी है तो one feet is equal to मैं बता है था 0.305 into 0.305 into 0.305 तो आप यह लिख सकते हैं लिख सकते हैं इसका calculation कीचिएगा तो आपका आएगा 0.0283 मीटर क्यूव आपको एक और निकल गया फीट one feet is equal to fit q is equal to zero point ठीक है एक एक जांपल देख सकते हैं एक जांपल में अगर माल लिए जाए कि 10 feet क्यूव आ रहा है आपको meter में change करना हो तो कैसे करेंगे इसको 10 x 0.0283 से multiply करेंगे तो आपका आजागा 0.283 मीटर क्यूव यह आपका हो गया ठीक ओके अज sniff क्लिया अब्सपोर्ट डियाट म आल लिए मिटर की तरफ बढ़ते हैं मीटर यॉइक याद रखना पड़ेगा मीटक्य चुटा रख क्लियर अब इसको फीट में अगर करना है तो इसका कल्कुलेशन आप किजिएगा तब कि आपको 35.319 कि आपको एक और रिलेशन में मिल गया वन मीटर की इसको तो 35.319 यह बहुत इंपोर्टेंट है अगर चेंज करना तो यह आपको याद रखिए या तो फीट वाला या तो मीटर वाला बड़ा मेजर वाला याद रखिए तो असान रहेगा क्योंकि मीटर जो है बड़ा है तो अगर यह वन नहीं लिखते हैं तो माइनट चेंज आता है कहीं कहीं आपको बता देता हूं अगर 323.3.28 x 3.28 x 3.28 करते हैं इसका वैलू आ जागा आपका 35.2875 तो अब देखिए इसमें 1 रखे हैं तो कल्कुलेशन कीजिए 319 आया है तो कहीं कहीं आपको देखने के मिला है 35.39 35.319 से मल्टिप्लाई करना है तो 50 मीटर क्यों में चैंज होता है याद यह तो कोई नहीं दिकत आपको सिर्फ पॉइंट का डिफरेंस आएगा आप यहां से प्याड सकते हैं एक जम्पल देकर मैं आपको बेस्त बताने जा रहा हूं कि मेजर्मेंट कैसे निकालते हैं चल्ण जामपल देखिए यह देखिए किसी चीज का मेजर्मेंट है सब्सक्राइब करना है एक आप यहां से निकाल सकते हैं तो माल लिए कितना है आपको यह 17 पाच इंच है और इसका हाइट है फोर फीट सेवें इंच और इसका के बिट है सेवेंफीट छेंग्ज समझग है तो फिल्म किसे निकला है लेकिन आपको क्या करना है पहले इसको फीट को लोग सारी इंज को फीट में चेंग करना पड़ेगा तो ये देखें 5 divided by 12 इन्टु 7 फिर शेंग तो 6 divided by 12 और 4 फोर प्लस में 7 divided by 12 तो आपको ये निकल जागा 598.03 क्यूबिक फिट में आपको कल्कुलेशन हो जागा अब इसको मीटर में चेंज करना तो कैसे करना आपको मैं बताया था कि वन फिट स्क्यूबिक फिट क्यूबिक अब इसे मल्टिप्लाइ कर चीए या तो इसमें आप 35.319 वारा उत्से डिवाइड कर चीए तो आपका सेम डाटा मिलेगा आप सिर्फ एक निकाल देए याद कर जिए अब उसे तरह देकि मीटर में आगा 3.420 मीटर आ रहा है और है 1.9 और वेट इसका 2.25 मीटर है इसका वालूम निकालेंगे तीनों से मल्टिप्लाइ कर जीए तो आपका आगा 14.62 मीटर क्यूब 14.62 x 35.2 319 से मल्टिप्लाइ के जीए तो आपको यह जगा 516 CFT आपको फीट से मीटर में चेंज करने आ गया ठीक है तो मैं आपको बता दो कि आपको कौन-कौन से डाटा याद करना है याद एक चोली में कौन-कौन से डाटा याद करना है पहले तुम्हें इस सब बता दो जो जगूरत है 1 meter is equal to 1000 mm आपको याद करना है 10 mm बराबर 1 cm एक फीट is equal to आपको याद करना है 12 inch 1 inch is equal to 25.4 mm यह आपको याद करना है 1 feet is equal to 305 mm और 1 feet is equal to 0.305 meter और 1 meter is equal to 3.28 feet और 1 meter square is equal to 10.765 feet square आपको यह याद रखना है बाकी सब आप conversion convert कर सकते हैं अब देखिए अगर आपका 305 feet square है तो आपको क्या करना है तो मेतर मे चयरों है तो आपको करना है किभाइड करना fear किसे विद्जा से 10.76 से चिसल डिवाइट करना है तो मुह मेतर में निकल देगा अगर जबत मुझे करना में आँ करना है तो क्या हो BOB denny करना है अगर बड़े उनिस्ते चनоры में कनवर्ट करना तो आपको मुल्टिप्लाई करना जी से 410 मीटर स्क्वार है तो फीट में चेंज करना तो कैसे हो जागा आपको इंटु करना पड़ेगा 10.76 अभी देखिए मैं बता हैं फीट स्क्वार में उसी तरह आपको वालूम में देख लीजी अगर मालें जी करना पड़ेगा 35.319 से आपको तिस इतना ही डाटा याद रखना है कि डिवाइड करना है मल्टिप्लाई करना है डिवाइड कब करना है जब आप छोटे यूनिट से बड़े यूनिट में कल्कुलेशन कर रहे है तो टीक है जैसे मालें जी 35 फीट है मीटर में चेंज करना है तो क्या किजिए डिवाइड किजिएगा 3.281 से डिवाइड करना पड़ेगा तो आपको मीटर में यह आ जाए अगर फ्रेंड्स आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा पूरे डाउट्स क्लियर हो गए हो तो लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब किजि तो फ्रेंड्स मैं हमेशा सिविल से रिलेटर वीडियो बनाता हूँ अगर अगर आप चाहते हैं कि मेरा वीडियो देखें तो आप शेयर किजिए लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए साथ में बिल आइकन को ही प्रेस किजिए फ्रेंड्स ओके बाई